आप देख रहे हैं Alpha Defence. Alpha Defence Hindi में आपका स्वागत है। आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं Social Media पर, Facebook, Instagram, Twitter और इंग्लिश व्यूअर्स हमें ज्वाइन कर सकते हैं Alpha Defense English पर। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे F35 Lightning 2 के बारे में। इंडियन मीडिया में F35 Lightning 2 के प्रोक्योरमेंट को लेकर फिर से बातें शुरू हो चुकी हैं। कल यानी कि 30 जून 2020 को भारतीय मीडिया में बड़े जोर शोर से ये बोला जाने लगा कि भारत F35 Lightning 2 United States of America से खरीद सकता है। हर बार की तरह ये केवल स्पेकुलेशन नहीं थी, इस बार मीडिया के पास अपनी स्पेकुलेशन को बैक करने के लिए थोड़े तथ्य भी थे। पहला, मीडिया के हिसाब से US Senate में F35 Lightning 2 को भारत को बेचने के लिए एक प्रस्ताव दिया गया है। यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में जब भी कोई वेपन दूसरे देश को बेचा जाता है उसको यूएस कांग्रेस का अप्रूवल लगता है और मीडिया के अनुसार इस अप्रूवल के लिए इस फाइटर जेट को टेबल किया गया है US Senate में। और दूसरा, जिस तरीके की सिचुएशन बॉर्डर पर बनी हुई है उसमें यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के रोल को लेकर। आइए इस न्यूज़ को थोड़ा ध्यान से ऑब्जर्व करते हैं। इस न्यूज़ के तीन इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स हैं। पहला, प्रपोजल, दूसरा F35 lightning jet और तीसरा यूएस सेनेट। अभी आप स्क्रीन पर न्यूज़एक्स में दिखाई गई एक रिपोर्ट का स्क्रीनशॉट देख रहे हैं और ये कीवर्ड्स इसी रिपोर्ट में से लिए गए हैं। अगर इस रिपोर्ट को डिकोड किया जाए तो समझ में आता है कि ये केवल एक प्रपोजल है, अभी इस पर कोई बात कंफर्म नहीं हुई है। दूसरा, जैसा कि फिलीपाइंस के केस में हुआ था, जहां पर यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका को एक सेलिंग पोटेंशियल दिखता है, वहां पे सेनेट अप्रूवल पहले ले लिए जाते हैं। फिलीपाइंस को अटैक हेलीकॉप्टर्स खरीदने हैं और फिलीपाइंस के लिए दोनों कोबरा हेलीकॉप्टर और अपाची हेलीकॉप्टर पहले से ही सेनेट अप्रूवल पा चुके हैं और फिलीपाइंस इस समय टर्किश हेलीकॉप्टर को भी इवैल्यूएट कर रहा है। जैसे ही मीडिया ने ये न्यूज़ दिखाना शुरू की, कई लोगों ने तो मान लिया कि अब ये फाइटर जेट सीधे-सीधे लद्दाख में डिप्लॉय कर दिए जाएंगे। और दूसरा ग्रुप इस चीज़ को लेकर परेशान है कि अब एमका का क्या होगा। इन लोगों के बीच में एक और सेट आता है जो आके बोलता है कि F35 affordable नहीं है, काफ़ी महंगा प्लेन है, इस फाइटर जेट की मेंटेनेंस बहुत ज़्यादा कॉस्टली है, ये डॉग फाइट नहीं कर सकता। उन लोगों से मैं पूछना चाहूँगा कि इस फाइटर जेट को 15 से 16 अलग-अलग देश ऑपरेट करते हैं और जिनमें से केवल यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का डिफेंस बजट भारत से ज़्यादा है। वो लोग उतने बजट के साथ में इस फाइटर जेट को कैसे मेंटेन करते हैं? चलिए अब एनालाइज करते हैं कि न्यूज़ आई कहाँ से और इस न्यूज़ का सोर्स क्या है। यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में नेशनल डिफेंस ऑथराइजेशन एक्ट साल 2021 के लिए डिस्कस किया जा रहा है। नेशनल डिफेंस ऑथराइजेशन एक्ट कुछ इस तरीके से काम करता है जैसे भारत में रक्षा बजट।
अगर नेशनल डिफेंस ऑथराइजेशन एक्ट 2021 को ध्यान से पढ़ा जाए तो ये सारा का सारा बजट या तो सीसीपी के खिलाफ है, यानी कि चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी, और या फिर रशिया के खिलाफ है। और इस बार के बजट में रशिया को पीछे रखा गया है और चाइना को आगे। लेकिन इस एक्ट में कहीं पर भारत का नाम नहीं है और इसी वजह से इस एक्ट में एक अमेंडमेंट सजेस्ट किया गया है और ये अमेंडमेंट आया है दो सेनेटर्स की तरफ से। टेक्सास के सेनेटर जॉन कॉर्नन, जो कि एक रिपब्लिकन सेनेटर हैं और काफी सीनियर सेनेटर हैं, ये साल 2002 से टेक्सास के सेनेटर हैं। ये 114वीं और 115वीं कांग्रेस में मेजॉरिटी विप थे। अगर इंडिया के हिसाब से देखा जाए तो इनके कंपैरिजन में आप अमित शाह को ले सकते हैं। दूसरे हैं वर्जीनिया के senator Mark Warner. Mark Warner Democrat हैं, यानी कि ये प्रतिपक्ष में हैं। ये साल 2008 से वर्जीनिया के सेनेटर हैं। ये काफी सीनियर लीडर हैं और सेनेट डेमोक्रेटिक कॉकस के वाइस चेयरमैन हैं। अगर इसको इंडिया के हिसाब से कंपेयर किया जाए तो नेता प्रतिपक्ष, इस समय तो कोई नेता प्रतिपक्ष है नहीं, लेकिन एक समय पर सुषमा स्वराज, अटल बिहारी वाजपेयी, पीवी नरसिम्हा राव और राजीव गांधी नेता प्रतिपक्ष हुआ करते थे। तो इससे आप समझ सकते हैं कि इनका औहदा भी काफी बड़ा है। इन्होंने जो अमेंडमेंट सजेस्ट किया है उसे आप पास ही समझिए, क्योंकि दोनों तरफ से यानी कि डेमोक्रेट्स और रिपब्लिकन दोनों ही इस चीज को लेकर दोनों का साथ देने वाले हैं। और ये जो अमेंडमेंट सजेस्ट किया गया है ये एक लॉन्ग टर्म सॉल्यूशन है। इन दोनों सेनेटर्स के हिसाब से यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका और इसराइल द्वारा स्थापित बर्ड फाउंडेशन की तर्ज पर भारत और यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका मिलकर एक फाउंडेशन बनाए, जहां पर भारत और यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की प्राइवेट कंपनीज कोलैबोरेट कर सकें। इस चीज को पूरा करने के लिए यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका को इन्वेस्ट करने के लिए पैसा चाहिए होगा और ये amendment act secretary of defence को ये पावर्स प्रोवाइड करता है। बर्ड फाउंडेशन यानी कि Israel US bi national industrial research and development foundation एक एंटिटी है जो कि इसराइल और यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में दो इंडस्ट्रीज को पिक करते हैं, यानी कि एक तरीके से मैच मेकिंग करते हैं, और उसके बाद इनके प्रोजेक्ट में 50% का इन्वेस्टमेंट बर्ड करता है और बर्ड कोई इक्विटी शेयर इस नए प्रोजेक्ट में लेता नहीं है। इस तरीके से नए आइडियाज को बड़ी ही आसानी से फंडिंग मिल जाती है, पार्टनर्स मिल जाते हैं, टेक्नोलॉजिकल सपोर्ट मिल जाता है और छोटे-छोटे स्टार्टअप्स बहुत जल्दी एक यूनिक आइडिया की मदद से बहुत बड़ी-बड़ी कंपनीज बन जाते हैं। इन दोनों सेनेटर्स के हिसाब से इस चीज की शुरुआत एक fifth generation fighter jet aircraft project से की जाए और इसी को लेकर स्पेकुलेशंस का दौर शुरू हो गया। यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में दो operational fifth generation fighter aircraft हैं, पहला एफ ट्वेंटी टू रैप्टर और दूसरा एफ थर्टी फाइव लाइटनिंग टू। और जैसे ही ये अमेंडमेंट सेनेट में आया, भारतीय मीडिया मान के बैठ गई कि एफ थर्टी फाइव लाइटनिंग भारत आ रहा है। अगर यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका सच में सीरियस है इंडो यूएस रिलेशनशिप को लेकर और वो बर्ड फाउंडेशन जैसा फाउंडेशन भारत और यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के बीच में बनाना चाहते हैं, तो इस चीज़ के पोटेंशियल असीमित हैं। एक एग्जाम्पल के तौर पर भारत में बोइंग और टाटा मिलकर वाई एफ ट्वेंटी थ्री को दोबारा बना सकते हैं। लेकिन अभी ये कहा नहीं जा सकता कि इस चीज़ को लेकर यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की लीडरशिप कितनी सीरियस है। लेकिन हाँ, ये ज़रूर कहा जा सकता है कि F thirty five Lightning two अभी फ़िलहाल तो भारत नहीं आ रहा है।
आपको क्या लगता है बताइए हमें कमेंट सेक्शन में। आगे आप कौन सा वीडियो देखना चाहते हैं बताइए हमें कमेंट सेक्शन में। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसको अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें, और अगर नहीं पसंद आया तो बताइए हमें कमेंट सेक्शन में आखिर क्यों। देखते रहिए Alpha Defence. धन्यवाद, जय हिंद।